हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel GYAN GANGA HINDI में। और आज हम पढ़ेंगे कक्षा दसवीं के इतिहास का पांचवा अध्याय, जिसका नाम है अर्थव्यवस्था और आजीविका। आज के इस वीडियो में हम इसके दीर्घ उत्तरीय प्रश्नोत्तर का हल जानेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने वस्तुनिष्ठ, अति लघु और लघु उत्तरीय प्रश्नोत्तर का हल जाना है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप हमारे आई लिंक पर क्लिक करके उसको देख सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, मैं इसका पीडीएफ जो है अपने Telegram चैनल GYAN GANGA HINDI पर दे दूंगा, जहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो को आप पूरा देखें क्योंकि इसमें आपको पासवर्ड मिलेगा और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप न करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबा लें, ताकि जब भी मैं आपके लिए नया वीडियो बनाऊं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो अपने दोस्तों में शेयर भी करें। चलिए बिना देर किए आज का वीडियो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, औद्योगिकरण के कारणों का उल्लेख करें, यानी कौन से कारण थे जिसने औद्योगिकरण को बढ़ावा दिया। लिखेंगे, औद्योगिकरण के कारण निम्न है। पहला, आवश्यकता आविष्कार की जननी। लिखेंगे, यह कहना बिल्कुल सत्य है कि आवश्यकता आविष्कार की जननी है। ऐसे में नई नई आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए तत्कालीन समय में उद्योगों का विकास प्रारंभ हुआ। यानी उस समय नई नई आवश्यकताएं लोगों के सामने उभरी और उस आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए औद्योगिकरण का विकास प्रारंभ हुआ। दूसरा पॉइंट हम लोग देखेंगे, लिखेंगे नए नए मशीनों का आविष्कार। आगे लिखेंगे कि 18वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में ब्रिटेन में नए नए यंत्रों और मशीनों के आविष्कार ने उद्योग जगत में ऐसी क्रांति का सूत्रपात किया जिससे औद्योगिकरण एवं उपनिवेशवाद दोनों का मार्ग प्रशस्त हुआ। यानी ऐसी क्रांति आई, एक तरह से कहा जा सकता है कि जिसकी वजह से औद्योगिकरण हुआ और औद्योगिकरण के बाद उपनिवेशवाद का मार्ग प्रशस्त हुआ। उपनिवेशवाद क्या है ये हम लोग आगे जानेंगे, इसलिए आप वीडियो को पूरा देखें। तीसरा पॉइंट है कोयले एवं लोहे की प्रचुरता। आगे लिखें, किसी भी उद्योग की प्रगति कोयले एवं लोहे के उद्योग पर बहुत अधिक निर्भर करती है। ब्रिटेन में लोहा एवं कोयले की खानें थी जिससे औद्योगिकरण को बढ़ावा मिला। यानी किसी भी उद्योग के प्रगति के लिए कोयला और लोहा बहुत ही कहा जा सकता है कि महत्वपूर्ण सामग्री है। कोयले जो है उद्योग को चलाने के लिए ज़रूरी है, तो वहीं उद्योगों में मशीनें बनाई जाती है वो लोहे की होती है। तो कोयला और लोहा बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और ब्रिटेन में ये चीज़ें बहुत ज़्यादा थी और इस वजह से वहाँ औद्योगिकरण को बढ़ावा मिला। चौथा पॉइंट हम लोग लिखेंगे फैक्ट्री प्रणाली की शुरुआत। तो मशीनें एवं नए नए यंत्रों के आविष्कार ने फैक्ट्री प्रणाली को विकसित किया। फलस्वरूप उद्योग तथा व्यापार के नए नए केंद्रों का जन्म हुआ।
पांचवा पॉइंट लिखेंगे सस्ते श्रम की उपलब्धता। अठारहवीं शताब्दी के अंतिम वर्षों में बाड़ाबंदी प्रथा की शुरुआत हुई, जिससे जमींदारों ने छोटे-छोटे खेत, खेतों को खरीद कर बड़े-बड़े फॉर्म स्थापित कर लिए। अपनी ज़मीन बेच देने वाले किसान मजदूर बन गए। ये आजीविका उपार्जन के लिए काम धंधे की खोज में निकटवर्ती शहर चले गए। इस तरह मशीनों द्वारा फैक्ट्री में काम करने के लिए असंख्य मजदूर कम मजदूरी पर तैयार हो जाते थे। सस्ते श्रम के उत्पादन के क्षेत्र में सहायता पहुंचाई। यानी बाड़ाबंदी प्रथा शुरुआत हुई तो उस वजह से जो छोटे-छोटे खेत थे किसानों ने अपने बेच डाले और वे मजदूर हो गए। और ऐसी स्थिति में काम धंधे के लिए वे छोटे-छोटे झुंड बना करके जो है शहरों की ओर बढ़ने लगे और इस तरह से मशीनों को चलाने के लिए बहुत ही कम पैसे में मजदूर मिल गए और उन मजदूरों की वजह से उत्पादन में बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ोतरी हुई और इस वजह से औद्योगिकरण को बढ़ावा मिला। अगला हम लोग देखते हैं पॉइंट यातायात की सुविधा। फैक्ट्री से उत्पादित वस्तुओं को एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाने तथा कच्चा माल को फैक्ट्री तक लाने के लिए ब्रिटेन में यातायात की अच्छी सुविधा थी। जहाजरानी उद्योग में वह विश्व में अग्रणी था और सभी देशों के सामानों का आयात निर्यात मुख्यतः ब्रिटेन के व्यापारिक जहाजी बेड़े से होता था, जिसका आर्थिक लाभ औद्योगिकरण की गति को तीव्र करने में सहायक बना। जैसा कि हम जानते हैं कि ब्रिटेन जो है उद्योग जो है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ा, इसके पीछे कारण ये था कि वहाँ यातायात की अच्छी सुविधा थी और जहाज़ रानी में तो कहा ही नहीं जा सकता है, वो विश्व के सबसे अग्रणी देशों में था और ऐसी स्थिति में वहाँ सामानों का आयात निर्यात करना बहुत ही ज़्यादा आसान था और इस वजह से औद्योगिकरण को बल मिला। अगला पॉइंट हम लोग लिखेंगे विशाल औपनिवेशिक स्थिति। औद्योगिकरण की दिशा में ब्रिटेन द्वारा स्थापित किए गए उपनिवेश ने भी अहम योगदान दिया। इन उपनिवेशों से कच्चे माल सस्ते दामों में प्राप्त करना तथा उत्पादित वस्तुओं के वहाँ के बाज़ारों में महंगे दाम पर बेचना ब्रिटेन के लिए आसान था। यानी एक तरह से कहा जाए कि ब्रिटेन को इन उपनिवेशों से कच्चे माल मिल जाते थे फैक्ट्री को चलाने के लिए, तो वहीं फैक्ट्री से उत्पादित वस्तुओं को बेचने के लिए इन्हें बाजार भी मिल जाता था। तो औपनिवेशिक वजह से भी औद्योगिकरण को बल मिला। अगला प्रश्न हम लोग देखेंगे, औद्योगिकरण के परिणाम स्वरूप होने वाले परिवर्तनों पर प्रकाश डालें। यानी औद्योगिकरण हुआ तो उससे कौन-कौन से असर पड़े, इसको अब हम लोग देखेंगे। आइए उत्तर लिखते हैं। पहला लिखेंगे कि औद्योगिकरण के परिणाम स्वरूप निम्नलिखित परिवर्तन हुए। पहला, नगरों का विकास। सन 1850 से 1950 के बीच भारत में वस्त्र उद्योग, लौह उद्योग, सीमेंट उद्योग, कोयला उद्योग जैसे कई उद्योगों का विकास हुआ, जिसमें जमशेदपुर, सिंदरी, धनबाद, डालमिया नगर इत्यादि नए व्यापारिक नगरों का विकास हुआ। यानी जिन जिन जगहों पर इन उद्योगों से संबंधित उद्योग स्थापित हुए तो वहाँ एक तरह से कहा जाए कि एक शहर बस गया, एक नगर बस गया और इस तरह से कई नगरों का उदय हुआ जिनमें अभी हम लोगों ने कुछ नाम देखे। दूसरा पॉइंट लिखेंगे कुटीर उद्योगों का पतन। तो जैसे जैसे बड़े बड़े मशीनों और यंत्रों का विकास हुआ वैसे वैसे शिल्प उद्योग, बुनकर उद्योग आदि कुटीर उद्योगों का पतन हो गया, क्योंकि ये उद्योग जो थे मसान सामान बने, मशीनों वाले सामान बने, बनने वाले जो चीज़ें थी उनकी प्रतिस्पर्धा नहीं कर सके और इसलिए इनका जो उद्योग था वो ख़त्म हो गया। तीसरा पॉइंट लिखेंगे साम्राज्यवाद का विकास। तो औद्योगिकरण के परिणाम स्वरूप बड़े पैमाने पर उत्पादन शुरू हुआ, जिसकी खपत के लिए यूरोप के उपनिवेशों की होड़ शुरू हो गई। आगे चलकर इस उपनिवेशवाद ने साम्राज्यवाद का रूप ले लिया। यानी इतने ज़्यादा वहाँ उत्पादन होने लगा कि उन चीज़ों की खपत के लिए जो है इनको दूसरे देशों में जाना पड़ा और जहाँ देखा इन लोगों ने कि उन देश जो है कमज़ोर पड़ रहा है, चाहे वो राजनीतिक या आर्थिक रूप से, तो उन्होंने वहाँ हड़प लिया। एक तरह से कहा जाए कि उन पर जो है अपना कब्जा जमा लिया। तो शुरू शुरू में उपनिवेशवाद और अंततः चल करके उन्होंने साम्राज्यवाद का भी रूप ले लिया। चौथा पॉइंट लिखेंगे समाजवाद में वर्ग विभाजन एवं बुर्जुआ वर्ग का उदय। औद्योगिकरण के फलस्वरूप ब्रिटेन सहयोग से भारत में उद्योग पूंजी लगाने वाले उद्योगपति पूंजीपति बन गए, अतः समाज तीन वर्गों में बट गया। एक जो पहले से पूंजीपति वर्ग था और दूसरा जो मजदूर वर्ग था, लेकिन एक अन्य वर्ग भी उत्पन्न हुआ जिसे बुर्जुआ या मध्यम वर्ग के नाम से जाना गया। चलते हैं अगले पॉइंट की ओर। अगला पॉइंट हम लोग देखते हैं। अगला पॉइंट है फैक्ट्री मजदूर वर्ग का जन्म। बड़े बड़े उद्योगों में कार्य करने वाले मजदूरों को उद्योगपतियों द्वारा शोषण होने लगा, जिससे उनका जीवन स्तर काफ़ी निम्न होता गया। फलस्वरूप मजदूर वर्ग का जन्म हुआ, फैक्ट्री मजदूर वर्ग का जन्म हुआ। तो एक तरह से कहा जाए कि पूंजीपति जो लोग थे वो अपने मजदूरों का शोषण करते थे, तो एक वर्ग उभरा जो मजदूर वर्ग के रूप में जाना गया। छठा है स्लम पद्धति की शुरुआत। तो छोटे छोटे घरों में जहाँ किसी तरह की सुविधा उपलब्ध नहीं थी वहाँ मजदूर वर्ग के रहने को बाध्य थे, ऐसे घरों को स्लम कहा जाता था। एक तरह से कहा जा सकता है कि ये स्लम ऐसे घर हुआ करते थे जहाँ न तो रोशनी की व्यवस्था होती थी न पानी की व्यवस्था होती थी। तो बहुत ही मुश्किल में वहाँ के मजदूर जो है जीवन जीते थे और इस तरह से स्लम पद्धति की शुरुआत हुई, जहाँ बहुत ही कम जगह में ज़्यादातर मजदूर रहा करते थे। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न है, उपनिवेशवाद से आप क्या समझते हैं? औद्योगिकरण ने उपनिवेशवाद को जन्म दिया कैसे? उत्तर लिखेंगे, उपनिवेशवाद की व्याख्या विभिन्न काल में विभिन्न विद्वानों द्वारा भिन्न भिन्न प्रकार से की गई है, पर इतिहास की दृष्टि से उन्नत एवं शक्तिशाली देशों द्वारा पिछड़े और निर्बल देशों के राजनीतिक और आर्थिक आधिपत्य की स्थिति को उपनिवेशवाद कहते हैं। यानी कमजोर देश पर अगर कोई शक्तिशाली देश आर्थिक रूप से और राजनीतिक रूप से नियंत्रण स्थापित कर लेता है तो उसे हम उपनिवेशवाद कहते हैं। जैसे इंग्लैंड में औद्योगिकरण हुआ वैसे ही वहाँ बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों की स्थापना होने लगी और कारखानों में विभिन्न प्रकार के औद्योगिक वस्तुओं का उत्पादन होने लगा।
इन वस्तुओं की खपत के लिए उन्हें विस्तृत बाजार की आवश्यकता पड़ी। व्यापारिक उद्देश्य की पूर्ति के लिए उन्हें विभिन्न देशों की ओर रुख किया। संसाधनों की प्रचुरता ने उसे भारत की तरफ व्यापार करने के लिए आकर्षित किया। धीरे धीरे इसने भारत में शक्ति का प्रयोग कर अपने उपनिवेश की स्थापना कर ली। इस प्रकार उपनिवेशवाद का जन्म हुआ। अन्य देश जैसे पुर्तगाल, फ्रांस, अमेरिका इत्यादि देशों ने भी इसी प्रकार से अपने उपनिवेश की स्थापना करी। यानी जिस तरह से भारत का एक उदाहरण हम लोगों ने देखा कि किस तरह से वे भारत में आए और फिर धीरे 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 करते करते यहाँ जो है पूरी तरह से अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया। चलते अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि कुटीर उद्योग के महत्व एवं इसकी उपयोगिता पर प्रकाश डालें। यानी कुटीर उद्योग जो है वो क्या है और उसकी क्या उपयोगिता है। उत्तर लिखेंगे कि कम पूंजी में घरेलू स्तर पर स्थापित उद्योग को कुटीर उद्योग कहते हैं, यानी जिसमें ज़्यादा पूंजी की ज़रूरत न पड़े। कुटीर उद्योग किसी भी राष्ट्र के विकास में काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, क्योंकि देश की अधिकांश आबादी की भागीदारी होती है। इसमें किसी विशेष तकनीक जानकारी की आवश्यकता नहीं होती। इसमें श्रम, पूंजी और समय तीनों कम लगते हैं तथा घर बैठे लोग जाते हैं। इसका सबसे महत्वपूर्ण तो यह है कि इसमें घरेलू महिलाओं का योगदान भी सराहनीय होता है। कुटीर उद्योगों में कुछ प्रमुख उदाहरण हैं, जैसे सूत कताई, बुनाई, उनका रंगना रोंग और चाट बनाना, पापड़ बनाना, सिलाई, कढ़ाई इत्यादि करना। तो इस तरह से कहा जा सकता है कि ये सभी काम जो है हम लोग घरों में आसानी से कर सकते हैं। आगे देखेंगे कि भारत में औद्योगिकरण से पूर्व कुटीर उद्योग काफ़ी विकसित था, परंतु औद्योगिकरण के बाद उन्हें कच्चे माल के लाले पड़ने लगे और धीरे धीरे यह मृत प्राय हो गया, क्योंकि कच्चे माल जो थे वो अब फैक्ट्रियों में जाने लगे और इस तरह से ये उद्योग जो है नष्ट हो गए। आइए इसकी उपयोगिता को हम लोग देखते हैं। लिखेंगे, यह मध्यम वर्ग और निम्न वर्ग में विभिन्न अधिकांश लोगों को रोजगार उपलब्ध कराता था। दूसरा, यह घरेलू महिलाओं को भी रोजगार का अवसर प्रदान करता था। तीसरा, इसमें रोजगार की तलाश में जाने वाले लोगों के पलायन को रोकने में सहायता मिलती थी। चौथा, यह सामाजिक आर्थिक प्रगति व संतुलित क्षेत्रवार विकास के लिए एक शक्तिशाली औजार का कार्य करता था। यानी इसमें घरों में ये होता था तो इस तरह से मालिक मजदूर वाली स्थिति नहीं थी। अगला हम लोग देखेंगे, यह कौशल में वृद्धि, उद्यमिता में वृद्धि तथा उपयुक्त तकनीक का बेहतर प्रयोग सुनिश्चित करता था। यानी इससे जो लोगों में जो थी वो कुशलता आती थी और इस वजह से ये इसकी बहुत ही महत्वपूर्ण उपयोगिता है। पांचवा प्रश्न लिखेंगे, औद्योगिकरण ने सिर्फ आर्थिक ढांचे को ही प्रभावित नहीं किया बल्कि राजनीतिक परिवर्तन का भी मार्ग प्रशस्त किया। कैसे? उत्तर लिखेंगे, औद्योगिकरण ने आर्थिक ढांचे को परिवर्तित किया ही बल्कि राजनीतिक परिवर्तन का भी मार्ग प्रशस्त किया, क्योंकि औद्योगिक क्रांति के फलस्वरूप कुलीनता का गौरव समाप्त हो गया, श्रमजीवियों को जमींदारों के शोषण से मुक्ति मिल गई।
नए उद्योग केंद्रों में उनकी स्थिति पहले से अच्छी थी और उनकी आय बढ़ने लगी थी। इनके जीवन स्तर में भी परिवर्तन हो गया था। शहरों में ऊंची नीच का भेदभाव नहीं था। इस तरह व्यक्ति का महत्व बढ़ गया और लोगों की व्यक्तिगत स्वतंत्रता भी बढ़ गई। तो इस तरह से हम लोग देख सकते हैं कि कई सारे परिवर्तन हुए। आगे हम लोग लिखेंगे, मिल मालिक मजदूरों के शोषण के द्वारा अपनी पूंजी बढ़ा रहे थे। अतः मजदूर अपनी संगठन और ट्रेड यूनियन बनाकर हड़ताल करके वे मिल मालिकों को अपनी मांग पूरी करने के लिए विवश करने लगे। इससे लोगों में नेतृत्व क्षमता का विकास होने लगा। आगे लिखेंगे, औद्योगिक क्रांति के कारण समाज में पूंजीवाद का विकास हुआ। फलतः समाज में पूंजीपति वर्ग का प्रादुर्भाव हुआ। पूंजीपतियों ने शासन और राजनीति को प्रभावित किया। पूंजीवाद से ही साम्राज्यवाद का जन्म हुआ। यूरोपीय राष्ट्रों के द्वारा एशिया, अमेरिका, अफ्रीका के महादेशों में उपनिवेश स्थापित किए गए। यूरोपीय देशों ने ही नहीं बल्कि सारे विश्व में साम्राज्यवादी होड़ के कारण अशांति एवं संघर्ष का वातावरण उत्पन्न हो गया। प्रथम एवं द्वितीय विश्व युद्ध इसी व्यवस्था का अभिशाप था जिसने विश्व की राजनीति को काफ़ी प्रभावित किया। तो इस तरह से हमने जो है इस चैप्टर के दीर्घोत्तरीय प्रश्नोत्तर को कंप्लीट कर लिया है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और हमारे चैनल GYAN GANGA HINDI को सब्सक्राइब कर लें। अभी तक वीडियो आपको देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही आप हमें सपोर्ट बनाए रहें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक आप पढ़ते रहें, सीखते रहें, देखते रहें। धन्यवाद।